हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों आप अपने GK की टेक्स्ट बुक और नोटबुक निकालिए और देखिए टेक्स्ट बुक में आज हम पढ़ेंगे आपका जो चैप्टर है टॉक अबाउट traffic. तो ये चैप्टर है बच्चों आपका, जब भी आप रोड पे जाते हैं, मार्केट जाते हैं, तो आप देखते होंगे कि मार्केट में रोड के साइड कई सारे निशान बने होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर भी इस पिक्चर में ये बता, इस चैप्टर में ये बताया जा रहा है कि इन जो, जो भी साइन बने होते हैं रोड के साइड, उनका मतलब क्या होता है, आप क्या समझेंगे उन साइन को देखकर। तो वो बहुत ज़रूरी होता है, ये रोड की सेफ्टी के लिए, आप लोगों की सेफ्टी के लिए है। रोड पर जब भी आप रोड पर चलते हैं, आप चाहे पैदल चल रहे हैं, आप चाहे गाड़ी में चल रहे हैं, साइकिल में चल रहे हैं, तो इन निशानों को देखकर आप अपनी सेफ्टी कर सकते हैं। आपको पता चलता है कि यहाँ पर हमने कैसे चलना है। इसलिए ये साइन आप देख रहे हैं, यहाँ पर कुछ एक साइन बना है, यहाँ पर एक साइन है, एक ये है, ये है, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर, ये कुछ साइन बने हैं, इनका कुछ मतलब होता है, ठीक है। तो आप देखिए हमने क्या किया है आपके लिए, यहाँ पर कुछ इन साइन के बारे में जानकारी दी है, ठीक है। तो ये देखिए, सबसे पहले हम इस पिक्चर पे आ जाते हैं। यहाँ पर क्या है, एक गोल बना हुआ है, एक राउंड बना हुआ है, ठीक है। इस तरह के एक जैसे घूमने जैसा एक कोई पिक्चर बना हुआ है। तो इसका मतलब होता है बच्चों राउंड अबाउट। आपने यहाँ पर लिखना भी है पेंसिल से, ठीक है, इन बॉक्स के अंदर राउंड अबाउट। इसका क्या मतलब है कि यहाँ पर आपको घूमना है, मतलब आप जो है एक जगह से दूसरी जगह पर डायरेक्ट नहीं जा सकते हैं। एक लेन से, एक रोड से दूसरी रोड पे आप डायरेक्ट सीधे नहीं जाएंगे, घूम के जाएंगे, ठीक है। तो घूम के जाने से क्या होगा, एक्सीडेंट नहीं होगा। अगर आप सीधे जाएंगे, अगर मान लीजिए आपके पास साइकिल है, या जब आप बड़े होंगे तो आपके पास बाइक होगी, स्कूटी होगी, कार होगी, तो अगर आप पैदल भी हैं अभी भी, तब भी आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको रोड सीधे क्रॉस नहीं करनी है। जहाँ पर इस तरीके का साइन बना होगा वहाँ पर आपने क्या करना है, रोड पर ऐसे घूम के जाना है। एक गोल बना होगा, गोल चक्कर बना होगा वहाँ पर, उस चक्कर से घूम कर आपको रोड क्रॉस करनी है, ठीक है। तो इसका मतलब है राउंड अबाउट।
नेक्स्ट देखिए, ये एक पिक्चर बना है, इसका मतलब है रफ रोड। रफ रोड का मतलब है कि रोड ख़राब है, ज़रा देख कर चले, संभल कर चले। रोड पर काम चल रहा है, रोड पे गड्ढे हो रखे हैं, इसलिए यहाँ पर आपने देख कर चलना है, कहाँ पर गड्ढा है, कहाँ पर जो है रोड ख़राब है। तो ये ये साइन जो है इसी बात का है कि रोड ख़राब है, रोड पे काम चल रहा है, रफ हो रखी है रोड, तो आप देख कर संभल कर चले, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए। ओके बच्चों, अब देखिए ये इसी तरह से फिर आपने लिखना भी है इस बॉक्स पर रफ रोड। अब आप देखें यहाँ पर ये एक पिक्चर बना है बच्चों का, और बच्चों ने बैग भी टगे हुए हैं बच्चों पर। तो ये इसका मतलब ये है कि आगे स्कूल है। बच्चों का पिक्चर अगर कहीं पर बना हुआ है तो इसका मतलब है स्कूल अहेड। अहेड मतलब आगे, आगे स्कूल है। तो आगे स्कूल है का मतलब आपको देख कर चलना है, संभल कर चलना है। कोई बच्चा स्कूल से दौड़ के तो नहीं आ रहा है, या बहुत सारे बच्चे तो नहीं आ रहे कहीं दौड़ के। तो अगर आप, क्या पता स्कूल वैन आ रही हो, स्कूल की गाड़ी आ रहे हो, अगर आप पैदल हैं तब भी आपको बच के चलना है, संभल के चलना है कि कहीं कोई स्कूल वैन तो नहीं आ रही है। और अगर आप गाड़ी में हैं तब भी आपको देख कर चलना है कि कोई बच्चा तो नहीं आ जाएगा कहीं गाड़ी के आगे, ठीक है। तो इस साइन का मतलब है कि आगे स्कूल है, स्कूल अहेड आप यहाँ पर लिख देंगे। अब इस साइन का मतलब देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, एक आदमी का फोटो बना है और वो कुछ काम कर रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर कुछ काम चल रहा है, इस जगह पर, इस साइट पर कुछ काम चल रहा है। यहाँ पे लिखा है मैन एट वर्क, यानी कि लोग काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए अगर लोग काम कर रहे हैं तब भी आपको देखकर संभल कर चलने की ज़रूरत है, ठीक है। ओके, यहाँ पर आप मैन एट वर्क लिख देंगे, यहाँ पर स्कूल अहेड लिखेंगे, और ये जो बॉक्स है यहाँ पर, यहाँ पर लिखेंगे आप पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग। ये है पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, ये ये जो आप देख रहे हैं ये क्रॉसिंग है। पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग का मतलब है कि आपको यहाँ पर पैदल चलना है, इस जगह पर चलना है, पैदल कहीं से भी नहीं जाना है। देखिए इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि कहीं से भी यहाँ से आप पैदल नहीं जाएंगे इस जगह से, क्योंकि ये रोड साइड है, यहाँ गाड़ियाँ चलती है। अब गाड़ी तो खैर यहाँ से भी चलती है इस जगह से, लेकिन यहाँ पर निशान बना हुआ है ये पैदल चलने वालों के लिए, यानी कि यहाँ पर गाड़ियाँ रुकेंगी, इससे पहले गाड़ी रुक जाएँगी और पैदल चलने वाले को यहाँ पर जगह दी जाएगी। तो ये जगह पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग है, यानी कि पैदल चलने वालों की ये जगह है। ये बना हुआ है यहाँ पे, ये साइन जो बना हुआ है, एक आदमी है और पैदल चल रहा है। तो इसलिए आपने भी इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इस जगह से ही पैदल क्रॉस करनी है रोड। जहाँ पर इस तरह के साइन बने होंगे क्रॉसिंग के, वहीं से आपने रोड क्रॉस करनी है अगर आप पैदल चल रहे हैं। ठीक है बच्चों? या फिर अगर आप गाड़ी में हैं तो आपने वहाँ पर देखना है, जहाँ पर ऐसा साइन बना हुआ है ये, वहाँ पर आपने देखना है कि कोई रोड क्रॉस तो नहीं कर रहा है। ठीक है? तो वहाँ पर रुक, अगर कोई रोड क्रॉस कर रहा है, पैदल चल रहा है तो वहाँ पर रुक जाना है। ओके? चलिए अब देखें, यहाँ पर कुछ और है। यहाँ पर एक और साइन बना हुआ है, इसमें तो लिखा ही है स्टॉप, यानी कि यहाँ पर आपने रुक जाना है। यहाँ पर आप रुकेंगे, किस लिए रुकेंगे? क्योंकि आगे से कोई गाड़ी निकल रही होगी। एक बार में कुछ गाड़ियाँ निकलेंगी, यहाँ पर क्रॉसिंग होगी और यहाँ पर एक बार में कुछ गाड़ियों को निकलने दिया जाएगा। आपको रुकना है। जब आपके लिए सिग्नल होगा कि आप चले आगे, तब आपको आगे बढ़ना है। तो इस जगह पर क्या करना है, आपने स्टॉप लिख देना है ये इस बॉक्स में। ठीक है, अब देखिए एक साइन ये बना है, इसका क्या मतलब है? इस साइन का ये मतलब है कि यहाँ पर आपको यू टर्न नहीं लेना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है नो यू टर्न, देखो ये यहाँ पर लिखा है नो यू टर्न, यानी कि यहाँ पर आपको घूमना नहीं है, यहाँ पर आपको गाड़ी वापस मोड़नी नहीं है, आपको सीधे आगे निकलना है, चाहे आप पैदल हो या आप गाड़ी में हो, आपको वापस नहीं घूमना है, क्योंकि अगर वापस घूमेंगे तो पीछे से कोई गाड़ी आ रही होगी और उसका आपके साथ एक्सीडेंट हो सकता है। इसलिए यहाँ पर सीधे आगे चलना है, आपने वापस यू टर्न नहीं लेना है। इसलिए आप इस बॉक्स में लिख देंगे नो यू टर्न। ओके, तो देखिए आपके ये सारे पिक्चर्स क्लियर हो गए हैं यहाँ पर कि किस साइन का क्या मतलब होता है। इस साइन का मतलब होता है राउंड अबाउट और इस साइन का मतलब होता है रफ रोड। इसका मतलब है स्कूल अहेड, आगे स्कूल है। मैन एट वर्क इसका मतलब है, और इसका मतलब है पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, यानी कि ये पैदल चलने वालों की क्रॉसिंग है। यहाँ पर स्टॉप लिखा है और यहाँ पर इसका मतलब है नो यू टर्न, यानी कि यहाँ पर अगर जिस रोड पर आप जा रहे हैं तो आप सीधे चलते रहिए, आप अगर वापस मुड़ना है तो आगे से मुड़िए, यहाँ से यू टर्न आप नहीं लेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये कुछ रूल्स हैं रोड पे चलने के। ठीक है, ये आपको अच्छे से लर्न होने चाहिए, अच्छे से याद होने चाहिए। ये याद करने से एक तो आपको आगे आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा तो आपको वहाँ पे हेल्प मिलेगी, और सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी आप रोड पे होंगे तो ये रूल्स जानने के बाद आपके साथ कोई भी दुर्घटना नहीं होगी, आपको जानकारी रहेगी कि यहाँ पर हमको क्या करना है। ओके बच्चों, ठीक है। इसी तरह से आपने अपनी नोटबुक, अपनी टेक्स्ट बुक में भी ये लिखना है। ठीक है, आपने इन बॉक्स को फिल करना है।